मैं हूँ SK ठाकूल और अभी आप देख रहे हैं बलेटेकौप.com आज हम लोग आए योसे इंजिनरिंग के बार में चाचा करेंगे फिलाल आप लोग अच्छे होंगे यह मेरी कामना है इस वर से और थोड़ा सा मौसम में भी होता अच्छा चल रहा है थोड़ा सा पहले किया यहां लोग यहां लेकिन अब थोड़ा सा कंट्रोल में है तो इसके प्रदाश से कह सकते हैं कि मौसम कुछ ठीक चल रहा है लेकिन हम लोग अब थोड़ा सा परहाई की दुनिया में आये तो खास कर यह बेटर होगा और बहुत ही अच्छा होगा ठीक है तो हम लोग अभी सब्सक्राइब लोग और इसी दुराना हम लोग आज बात करेंगे कुछ बाते करेंगे हम लोग फिलाल आप लोग हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें ताकि आपको कुछ भी मिलेगा उदम और एदम कंपैक्ट वे मिलेगा और इसके लिए आपका जो बिल्डप हो और एक से कहा जा सकता कि कंक्रीट बिल्डप होगा आपके अंदर बतलब कि जो आपकी जो सुचने की स्थक्ति होती है सुचने का जो तरीका होता है और तो अगर आप इस पछलिए इंजिनिरिंग की दुनिया में तो ठीक है तुड़िया तो आपक्ट आई ए क्या है और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि टाइप सब्सक्राइब करेंगे और उसके बाद चाहिए करेंगे में तो टाइप सब्सक्राइब तो इसलिए आप आप लोग को नहीं होना है हम जो पर आएंगे उसी चीज़ को फॉलो किजिएगा इतने स्टूरेंट को पता नहीं चलता है कि टाइप और में तो बाते होंगी फिर हम लोग विजाचा कर रहे हैं तो हम लोग का सिस्टम है मतलब की वह क्या होने बाला है आज का हम लोग का सिस टाइप आज पढ़ेंगे कि कितने टिफी को होते है तो अगर मेजरली हिए मेजरली आइरीगेशन को आप भी पार आई योजर र०े में आए तो तो आपके पास मिलने वाला है इसके तीन टाइप-जन मिलेंगे पहला जो टाइप्स होगा तीन टाइप्स मिलेंगे जिसने से पहला जो टाइप्स होगा वो होगा सर्फिस आइडिएशन कैसा होगा छात्रों यह पहला जो टाइप्स होगा वो होगा सर्फिस आइडिएशन दूसरा जो होगा सब सर्फिस आइडिएशन और तिस्टरा जो होगा उसका नाम में होगा ऑफरनेर ऐडिवेशिंट तो प्यारे छात्रों ये तिन टाइप का ऐडिवेशं नाम П्किट मीलकी आपको फोडेटेंगे पीन नेचर फेस है सबसर्फेस अरोबर रेट इसन तो सबसर्फेस और लोग जानेंगे पहले इसका आम एक डियाग्रमेटिकल भीूप बना लेते हैं उसके बाद हम दोग करेंगे सबको एक स्प्लेंड करें तो सबसर्फेस जो गया उसमें दो टाप्स आजाता है ना इसके दोटाइब होंगे, artificial, पाले लिखे नैचुरल, नैचुरल, दुसरा लिखे अं अठिक्फिसाल, निच्छल, और दुसरा क्या होगया, artificial हो गया तो natural sub surface irrigation लिखे और artificial sub surface irrigation लिखे ठीक है और इसमें जो होगा इसका भी दो type होता है majorly इसका भी देखा जाए तो दो type होगा इसका जो दो type होगा उसमें होने वाला है एक होगा flow irrigation दूसरा होगा भीम लिखे लिफ्ट dive irrigation रिकमीं होता है तो इसमें इसमें भी दो type हो जाता है यह जाता है है और दीन खिससे बड़िय दो ध्रीखेश्टंत और दूसरा जो हो जाता है दूसरा हो जाता है फ्लर्ड और या पीशू कहिए फ्लर्ड या इनन्डेशन अड़ि गेशन ठीक है उसके बाद प्रेणियन अड़िकेशन का भी दो टैप हो जाता है एक हो जाता है इस्टोरेज और एक हो जाता है दार्यक्ट इन सावे जो वार्ड है उसमें आप क्या करेंगे आप्टिफिसियल लगा लेंगे याप लिखेंगे फ्लोर्ड याप लिखेंगे लिफ्ट आरिगेशन आपने होता है और जानेगे कि होता क्या है और इसको करने की टेकनिक यह पर दिसक्स किया और टाइप के बाद जब हम टेकनिक परेंगे उसे बहुत साला टेकनिक आयगा प्लांट का जो कंट होता है जहां प्लांट का हिड होता है उसके उपर पानी देते हैं अगर इस पर होता है और बात के जाए सबसे सबसेशन की सबसेट्वी सबसेशन की जोकी यह प्लांट होगा सिस्टम से लेगा कि अधर इसको मतलब है प्लांट में वाटर की इसको बनाया जाएगा है ना बैद्धे हेल्फ ऑप क्या पूरा किया जाएगा अब सर्फिस हाइरियसन में मतलब कि आपका जो प्लांट ौगा उस प्लांट के अगर मंस लिए अगर आपको और समझना है इस चीज़ को तो मैं चलते हैं यह मेरा आगर कोई हैं ना कोई मांस लिए रिफर है और आप वह इस प्लांट इस विशेश प्रकार के वाटर रेजर वायर से इस प्रकार से वाटर लेगा यह वाटर जो लेगा वह कहने करिंग क्या पिलारी एक्सन के उदार लिया जाएगा वह हम लोग क्या कर रहा है जमीन से लेवल से नीचे वाटर का लेवल है वाटर जमीन से नीच वाटर रिसोर्स है मेरे पास इसलिए हम लोग कहते हैं कि सब्सर्फिस इसे को जमीन के नीची मेरे पास वाटर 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 जो रिसोर्स होगा ठीक है और यह जो होगा सर्फिस आइरी के वहूंगा क्लान के सता पानी करेंगे और यह क्या करेगा यह सिस्टम क्या होगा इस पर एक हाइट लेगा और प्लांट बनेगा जैसे कि दान की क्षेटि में होता यह यह कि आप उसमें पानी का एक विशेस प्रकार का हाइट लगा देते हैं खेत में और जो आपका फिर्ल होता है उसमें और उसके बाद वो वो प्लांटेशन आगे बढ़ता है तो कहने का मतलब है तीन तरीके हो गए थे क्या एक तो आप सर्फेस को उपर पानी दो सर्फेस कहने का मतलब होगा जमीन को उपर पानी दो दूसरा जमीन के नीचे से पानी दो और तीसरा और जमीन को उपर दो जमीन के नीचे दो सिर्फ पतियों पर दो तो उस प्रकार से जो पतियों पर देने बाला था उसको बोलते थे हम लोग बहुत है इस लेक्षर में आप एक-े-एक करके है ना एक-ेक करके सारा का चिट्ठा भी खोलेंगे ठीक है कि अब इस इन अबढ़ेंगे तो अदो हुआ है कि विञां हुआ होगा हुआ तो अब ही ओधने कारेंगा सर्फिसालिगाशन की द पारे में और आगले चलिए तो पारा था क्या फिर्स पारा था पारा था सर्फिस आइदेशन अधिस आइदेशन था पारा था प्लांट के जहां रूट होता था रूट के ऊपर अधिस्ट मतलगी प्लांट के जास्ट तने के पास हम लोगा करते थे पाइन देदे इसमें लिखेंगे प्रश्ट मारे सेंगे लिए इस आइदे लिए हैं लिए ओ Tay sellers लिएत पारिबी engine ऋल के लिएध बिएटीी आरा ऩिर लिए्ट संव ciaoutan रि ले लिजएर कर दो पर यह इस्में क्या होगा दो इसमें क्या होगा दो वाटरीज लिलेजेर अद दे गौंद सर्फेस गौंद सर्फेस तो मेट the water requirement water requirement water requirement of crop water requirement of Cabo Jaga students crops water requirement of crops क्या करेगा उसको ज़रुरित होगा water requirement of crop मतलब कि पौदे को वार्ट चाहिए वह हम लोग कहा देंगे ground surface पर देंगे इसलिए हम इसको कहा बलते हैं surface irrigation और यह surface irrigation होता है था accidents दो टाइप का होता था क्या था hit में भी पहला क्या था surface irrigation में फाला था flow irrigation है ना और दूसरा था lift irrigation flow irrigation दूसरा लिफ्ट आईटी irrigation ठीक है हम लोग क्या लिखेंगे हम लोग अब flow irrigation को समझेंगे क्या था flow irrigation अब तो flow irrigation होता है students क्या होगा जब आपका मान्द चलो एक खेत है है ना आप मान्द चलते है कि कोई इस प्रकार से यह कोई क्या है पहाड़ है पहाड़ है जिसका आप हिल कहते हो तो यह जो हिल होगा यह जो हिल होगा वो ऐसा है और मान्द चलते हैं आपका फिल्ड जो है इस प्रकार से यहाँ पर आपका क्या है फिल्ड है ठीक है यहां पर आपका मच चलते हैं अमस्हार ही है और यह क्रपिम है और कहीने खहीं यहां पर कोई न न डौपी है क्या है जाना है यहां ве यहांपर है तो आप क्या करोगा नहीं देंटेंट इस above से अगर पानी इस में ले जाना है सब्सक्राइब करते हैं अब लगर इसे पाने ले जाना तो भा सकते हैं कि ने करवा सकते हैं मतलब क्या होगा इस में से क्या करनान यूंखा लेंगे यहां पर ले आएंगे इस पता चलेगा कि मेरा होगी ग्रेविटी के दौर अंदर पाने का फ्लोव हुआ है ग्रेविटेस्ट नल ग्रेविटी कि यह ग्रेवीटीच के कंशेफ्ट करेंगा पूद सब्सक्राइब जिस डिएरेक्शन में स्लोप ज्यादा रहेगा वह जिस डैक्शन में अगर डाउन और सिस्टम रहेगा से कि मेरा जिस्टम में खेत का वो डाउन है तब जाकर क्या होगा कि यह फ्लो एरिगेशन काम कर पाएगा ठीक है यह समझ में आए अब मानुच चलते हैं जस्ट इसका उल्टा उल्टा केस मान चलते हैं यह जो आपका फिल्ड था यह फिल्ड नहीं यह क तो क्या होगा स्टुजेंट्स शेक सब्सक्ता मान लेते हैं यह रिजर्वायर है और यह मान लेते हैं ज़िए और ऐसमें मिसटटरेश्ट है जिसमें क्या गया है अ त्रिक सूंच का होगा कि इस पानी ले जाना है तो Assistive file पानी ले जाना तो आप बिदहック ग्रेविटी नह यहां परेगा कि इसमेर से क्या करना प्रकाट पानी को फ़े जो भी कि मतलब से पानी को लिफ्ट कर बाक गेंस्ट जब भेजना परेगा तो उस तो फ्लो आईरिकेशन और लिफ्ट आईरिकेशन में यही सिस्टम है आप इसको समझे तो यह क्या हो गया फ्लो आईरिकेशन में लिखते हैं लोग कि इस टाइप और आईरिकेशन The water is, the water is delivered, the water is delivered to the field with the help of gravity, gravity force, it is applicable, it is applicable, it is applicable when the area to be irrigated, area to be irrigated, when the area to be irrigated is when the area to be irrigated is available at downgrade, that of downgrade or lower height. And, available at downgrade with respect to, with respect to, kya jai ga? The downgrade with respect to, downgrade with respect to, the grade of, height of, height of water resources, water source kya, water sources. अगर आपका इसका फिकर बनाना चाहे तो अगर आपको नीचे दिख रहा है, तो हम इसका फिकर बनाएंगे, क्या? कि अगर मान चलिए आपका, इस्ट्रेज रिजर वार यहां है, कहीं न कहीं यहां, और कुछ इस फरकार से, डाउन इस प्रकार से कुछ न कुछ जो मेरा सिस्टम है, एडिया है, उसका grading है, और यहां है, माना मेरा खेत जो है, field है, crop जो है, यहां है, तब जा के हम क्या करेंगे, यहां से पानी को flow करवा सकते हैं, तो और यह जो flow होगा, gravity के according होगा, मतलब कि यह जो सिस्टम होगा तो इसको हम क्या सकते हैं कि यह मेरा जो है फिगर किसका है इस इसको नीचे लिखना चाहिए लेकिन हम लोग नीचे नहीं लिखेंगे तो कि नीचे लिखेंगे तो दिखेगा नहीं ते ये फिगर है ये फिगर है किसका फ्लो़ एरिगेशन का ठीक है फ्लो एरिगेशन का फिगर है इसमें था क्या कैस्ट्टेंट्स ये था water source और ये था के मेरा crops पॉदे थे आई water source है और देखिए यह जो होगा, flow according to gravity, flow according to gravity, ठीक है, मतलब की, flow according to gravity, gravity की अनुछार flow होगा, तो इस प्रकार से कहेंगा कि यह क्या है, flow irrigation है, तो सपी आंस साथ को जितने बी नदियां दिखती है वो सारी नदियास से हम वाटर का इरिगेसन करते हैं रह decide को जम उसमें पानी डालते में इस जी पानी लिए जाते हैं वो सारा खहर संश्शूर शुक्षी सहरा कही एक होता है तो यह हम समझेंगे लिफ्ट अर करनेंगे अगर लिफ्ट अर्ट करना है तो हमको उसमें कुछ नगुछ इडिदिंग क्या करना है इसमें कि इसको हम क्या कर देंगे समझ तो समझात तो दिये ही हैं आप लोग को इसमें अगर हम यहां पॉइंट करते हैं भी लिफ अरिकेशन तो इसमें क्या है डाउन ग्रेड अपुरेड चलता है मतलब कि जेम फ्लो अरिकेशन का ओल्टा इन इन इस आप अरिकेशन वाटरेज दिवाट तुद फिल्ड ग्राविटी फोल्स इडिजए अपली केवल वे अरिया टुब आईट अप अपक्रेड यहां पर लिखें आपक्रेड अपक्रेड मतलब कि उच्छे हाइट पर अपक्रेड अनकी अन्य आप मोर आइट अन्य विथ रिस्पेक्ट तो दा ग्रेड ऑफ वाटर रिसोर्स ठीक सिस्टम अब उसके बाद क्या करेंगे सेम चीज में इस फिगर में रिर्ट करेंगे हैं तो मानच लिए यह मेरा क्रोप सब्स हैं यह मेरा कुछ इस परक्रण से ग्रेडिंग सिस्टम है आन्या यह क्या है यह मांच लिए आपको गराउंड लेबल है और यहां पर कुछ इस प्रकार से आपको पास रिजर वायर है पानी को स्टोर करने वाला चीज है तो इससे अब जाब इसमें डालेगा पानी तो यह हो जाया क्या लिफ्ट एरिकेशन तो लिफ्ट एरिकेशन यह हुआ अगर मांते हैं यह इसको और समझना आपको तो मांच लिए आप जो आप जो हैंड चलाते हैं अपने घर पर चापक लजाते हैं वह कहीं पानी को अंदर से लिफ्ट करके उपर लाता है तो उसका खेट उसका काम हम लोग खेटी में नहीं कर सकते हैं कि आप मनुस्य का हरिकेशन हो रहा है हां बहले हम यह कह सकते हैं कि कहां कहीं लिफ्टिंग का काम वहां भी हो रहा है यह जो मेरा हैंड पंप हुआ है उसमें भी लेकिन हम यह नहीं कहेंगे कि मनुस्य का हरिकेशन हो रहा है यह कहना गलत होगा ठीक है तो इस परक क्या है वाटर सोर्स है वाटर सोर्स है अब यह क्या है कि फिलो अगेंस्ट ग्रैविटी आप इसको कैसे फिलो कर भाइंग इस्ट्मेंट्स हां बीदे हैल पाफ है बिद्रहें पाफ तो यह पूरा यह जो है यह इसका अब बचा नहीं हुआ अभ बचा हुआ है अब बचा हुआ है सब्सक्राइल करेंस टाल इसको आप लिखेंगे इसको आप लिख लीजिए, flow irrigation का दो टाइप होता था, एक रूटा था, क्या एक था, flow में एक था flood, और दूसरा था, perennial, प्लाड और प्लाड को ही इनन्डेशन कहते थे याद होना थे यह सचीज फ्लाड को ही इनन्डेशन कहते थे ठीक है तो हम इसको भी मिटाते हैं और इस दूरों के बारे में पढ़ेंगे है यहां पर दो तर्म आता है एक आता है और अपर इनन्डेशन तो हम को समझेंगे प्लाड या पिनन्डेशन के ने का मतलब क्या है कि और हमको लगता है बिहार के जितने भी इस चीज से इस वार्ड से प्रेशान रहते तो स्टुदेंट्स इस टाइब का एरिगेसं होता है जिसमें वाटर सोर्स प्याइविलिविलिटी होती है तो इसकेस में अगर यह रिभर इस रिवर में पानी इनी टानी रहता है जब फलड आती है तब पर इस रिवर में पानी रहता है जिससे हम क्या कर सकते हैं इस फिल्ड को आइरिगेट कर सकते हैं मतलब कि इस रिवर में हमेशा 12 मौन्थ पानी नहीं रहता है इसमें होता यह है कि जो बार्ड की मौसम आती है पानी जो आती है तो बार्ड लाती है लेकिन जो भुदाय हो जाता है रिफर सुख जाता है तो दो आहां पर problem हो जाता है प्रोप्रोबलम हो जाता है क्योंकि अगर आपके पाशसी समय बार्ड आएगा उस समय पानी के विपलोटिक बहुत ज्यादा मतरमेराना रहाएगी ठीक है तो आप उस समय irrigation कर लेजेगा लेकिन जब नहीं बाड नहीं आएगी जब यह नदी सुखा रहागा उस समय irrigation करना उसमारा दिमें जब इसे लिये जब बाडव करते सिस्टम होता उसमें इसप्रकार के फिल्ट में मिए इस वॉक्षा की घर होता है उसका बहुत जड़ा threats ताकि इस वाए के सुख्रो पानी जब लगा दों हम लोग प्रकार करना होता है और उसको हम लोग चाहेंगे तो मजा मार लेगा तो मजा मार लेगा अब बात है इसी टर्म को बोलते हैं इननडेशन भी है ना इननडेशन या फिलाड कहने का मतलब एक ही होता है इस सेंस में, है न, आप यह नहीं कहेंगा, सर, इनन्डेशन और फ्लाट का सिस्टम अगर एक होता है, तो हमेशा इसको यूज करेंगा, क्या, नहीं, इसको हमेशा यूज नहीं कर सकते हैं, चुकि भासा के साथ यह प्रोलम होता है, इसलिए, फ्लाट और इनन्डेशन का, इनन्डेशन समझ में अगर इनन्डेशन समझ में आया होगा, अब उसके बाद आते हैं, प्रेनियल टर्म करें का मतलब क्या है, प्रेनियल जो वाड होता है, उसको कहने का मतलब यह होता है, कि constant flow, मतलब कि कोई ऐसारीवर होगा, यही रिवर जो था, इसमें अगर constant flow रहेगा पानी का, तो उसको कहांगे, उसको कहांगे, मतलब कि water की availability इसमें, one year में 365 दिन रहता है, मतलब कि 300 दिन का जो यह होता है, उसके 300 दिन ही इसमें water रहेगा, मतलब इसमें पानी कमेगा नहीं, तो इस परकार करीबर को बोलते हैं, हम लोग प्रेनियल लिभर, और इस परकार से irrigation जो होने बाला होता है, क्या उसकों बोलते हैं, perennial irrigation, क्या बोलते हैं, perennial irrigation, मतलब प्रेनियल लिभर होगा जिसमें source of water जो होगी उसके availability वह क्या होगी, फ्रूर आउट दी एर होगी, मतलब कि एक एर में पूरा, anytime water, water is में रहेगा, तो इस परकार से करेंगे, उसकों लोग प्रेनियल लिभर होगा, तो दो प्रकार कारीबर इसमन था, फ्राड लिभर होगा इसमें प्रेनियल लिभर होगा थेक्या, जिस्वार्म को का करेंगे, लिखनेंगे, जिस्वार्म को का करेंगे, लिखनेंगे, जाथायक्या, अभी फ्लाड, या फिरिशू ए इननदेशन, फ्लाटे फिर इंदेशन आरिकेशन क्या होता है तो सब कुछ लिखी जाने चुके हैं इन इस टाइप और आरिकेशन अिन्याइप आरिकेशन अवालिए डैविलॉत अवयलूलिट यकेशन हो ड्सुच मिलीट लाट अवतर यह जिए जी कि एकिन झान टुट्ट इसके अभीजिक लिए आप भी एकिय हैंट नूज रुट इसके लिएप्टास में ग्यांट बीक दड़ीजिक है। that is, the river is not under flow, the river is not under flow throughout the river is not under flow throughout the year, the river is not under flow throughout this type of area, this type of area is irrigated with high amount of water such that, such that, the moisture content, content of soil could remain, moisture content of soil could remain for large time, this system होता है, तो स्टुडेंट्स ये जो सिस्टम होगा, इसमें क्या होता है कि सम्टाइम्स के लिए ही वाटर का एविलिविटी तो होता है, इसके लिए हम रुका करते हैं, इस फरकार से स्वाइल का जो मास्टर कंटेंट है, उसको मिलुक जदा दिन तक रखेंगे कि क्या होगा, मुझे आगे जाके, मतलब की पानी की कमी महसूस नहीं होगी, नेस्ट बात आती है परेनियल परेनियल आरिएशन तो परेनियल आरिएशन जो बता था इसमें इस ताइप दी वाटर सूर्स इस अबलेवल थूआउट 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 करेंगे मतलता है संपूर्ण है ना पूरा पूरा थूआउट अगी यर क्यार थूआउट आरिएशन वाटर का वाटरर थूआउट तंक और प्यर्ण इन दिस एरिया है कि अधिकर सब्सक्राइब किसी ताय में कि आइशा होता है इस प्रण गेलिया में टिक है जो कि पानी का फूलो होता है थ्रू आउट दियर से मुझें अब गया होगा इसमीर इसका भी दो टाइप था प्रेंएर रेकिसन का दो साथ हम इसमें दिखेंगे ही में विद्ध क्या चला गयुक्व थो टैस पार टाइब कहा है एक है आस्था अच्छा सुट्रेंच आट था दिरेक्ट अदूसरा था था स्था था थेम्स कहा है था इंडाइर्यक्ट नहें डेक्ट था आएक था था फेर था स्टोरेशूशूश् किया है थे थिह दो था अब हलोग इसको जानेके तो यह ट्भिक जोगा खतम हो जाएगा इसट टॉड़च आइरेटरिक लिगेशन क्या था अच्ट मिलेगेशन इसको फ्लोव घॉंस्टेंट है यह नदी है इसका फ्लोव है वह क्या है और यहां फिल्द है जिसको हमको क्या करना है तो इसको आप करने करने कद दो तरीकों आइस से इसान रिवर्स डारिक्टि करें वह करें या फिर करें कि पहले के पानि इसमेLIE तो इसे दोनों के आधार पर यह दोनों लिख लेंगे तो डारेक्ट और एस्टोड जैसे तो लिखेंते हैं हम लोग किसी बारे में घरेक्ट के बारे में डारेक्ट अरीगेशन दिखेंगे तो स्टुडिंट सट डारेक्ट अरीजी जो होगा वो क्या होगा इंदिस टाइप गी वातर गीज डारीक्ली डार्क्ली डिलिवारड डारेक्ली डिलिवार to the field, directly delivered to the, in this type, the water is directly delivered to the field, to the field from, field from the perennial deliver. अब क्या होगा प्रेनियल दीवर अब क्या हो जाएगा नेस्ट डेक्ट के बाद इन डिर्ट यह था था इस्टोडेश था है तो यह प्रेनियल दीवर और यह अग्या है इसको हमको करना है तो इस एडिया और इस हमकोड़ेंगे connect कर देंगे यह कनाल यह कनाल है और यह मेरा क्या है फिल्ड है कि यह क्या है मैरा फिरेनियल रीबर है कर आख लोग ऑड़ रही बालए तो पर आपको समझ में आया होगा आप उसको बाद चलते हैं हम लोग रेज पर चालेंगे तो इसको पार आप लोग एसको लिख लिख लीजें हम टेस कार रहे हैं हुआ है ये गदने होगए आप लोग पाणी रे पाणी ते रंग कैसा comment पाणी ते कोपा होता है प爪ील ntदरि को पता होता है पाणी वे पाणी तेरा रंग कैसा तो अभी किस्का आप चाहें के सब्सक्राइब यह तो तौशा अनुपक्षण से पहले हम पूसिने किसी यह रहें पानी को यह रहे थे इन दीस टाईप this time the water is firstly wants to leave and a stored a stored in a reservoir then it is transport it is it is connected and every day delivered the delivered to the field to be educated अब इसमें क्या होगा कि इसको फिगर बनाएंगे हम लोग तो मैं चाहिए यह मेरा क्या है प्रेणिन लिवर है और यह मेरा क्या है और यह मेरा क्या है फिल्ड है तो इसको हम ऐसे बना देते हैं इसको हम इसे लगा देते हैं और यहां से यहां इसको हम एड़ कर देंगे तो यह क्या वाजागा कनाल टूब इसरवायर यह क्या मेरा इसरवायर है और यह मेरा क्या है यह मेरा है यह अगल टूब पिल्ड फिल्ड के लिए गनाल है अब यह है मेरा क्या है तो आप इसका बनाने इस फ्रकार से अब मेरा जु टाइब था सर्फिस एडिकेशन का वो सारा हम लोग हैं झाल तो सुये तो स्परिस को सार्विस होता है यह समझ चुगे हैं क्या सब्सथ्यिखिण सब कि सर्फिस हाईरी गेशन तो सब सर्फिस हाईरीएशन जो होगा इस्ट्रेंट्स वो क्या होने वाला था कि अगर मानग चलिए आपका आप इस पर कार का था और यहां था प्रेंट तो क्या होजा था पानी परकुलेशन से श्ट्रम के द्वारा नहीं कि भी गशा इसंसे पाने क्या जाएगा इसमें तो उस प्रकार की हैं। वोरा guiding वो इस विंद तरद ऊसवा सर्य होगेसर व चैसा बोलते हैं सर्फर्फिसम अबबब श्र ाइरिएसं सबसुल थारी सिंदिट घजट्रा आखे हे अब खार या अबब खार है्इंट्ट्टीश्च ओर स्वी सर्फे खारिप 29, STUstyle delivered the water is delivered to the root zone of the plant of the plant of the plant to the root zone of the plant below and a plant by guy here by capillary capi c-a-p-i-r-l-a-r-y capillary action capillary action of the by the capillary action of the water and with the with the health of the root of the root of the root zone of the plant by capillary action of the water हमको लगता है कि यहां से लिखने की जिरोत नहीं है तो यह होग एस्टूरेंस के दोरा वाटर का यह होता है एक पूरा होता है ठीक है अब इस्टूरेंस इसमें दो टैप थे हैं पहला था क्या इसमें भी आप टू टैप इसमें भी क्वंको है एस्टूरेंस फाला था इसमें अगर चचा किया जाए तो नेच्चुरल फाला था क्या नेच्चुरल सबसर्फेस आईरिगेशन नेच्चणल सबसर्फेस आईड़ीजेशन और दूसरा था अर्टिफीसयाल सबसर्फेस सबसेश आईरिगेशन तो नेच्चुरल सबसर्फेस आईरिगेशन आप पहले चाह करनेगे तो पहला जो हो आश्уп derivative लगाएंगे निच्रल सब्सर्फेस का विसमें चुमें क्या होता है कि पानि के दवरा लिया जाता है तो स्ट्टिएंटिस मांगे चरिये आपके पास ये प्लाने था एसे था और यहां पर ये प्लांट थ sevent CT प्रॉट यह है और यह आपका स्टोड़ स्टेंक है रिजर बायर है नदी है जो भी कही है वह है अब यह पानी यह क्या कर रहा है यह रूट क्या कर रहा है पानी को ऐसे अट्रेक्ट कर रहा है होगा यह पानी को ऐसे अट्रेक्ट कर सकता है जब तक रहा तली हार्ट हो फाहर हो ठींट इस वसकता है तो वाटर टेबल जो होba रशीज पर होगा निचे ने यहां भी होकता है वाठर टिबल इसको भोलेंगे टे लेकिन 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 मैं वहां फासेगा जब यह जो है वाठर तेवल अगर यहाँ आ आजाएं तो आब यहा 3 स्ट्ट्ट्र रहना प्रोब्लम आ जाता है ह। यहां से रूट से य जो रूट है वह head ちो किट नहीं सकता है water गइंगा डूर्ट होती है इन्व में जनेट होती है तो ना के होता है कि पानी अपने आप से रूट के पास चला जाएगा रूट में चला जाएगा और उसका पौधा यूज़ कर पाएगा लेकिन तो इस परकार की सिस्टम को निच्टरल सबसबस एरिकाशन लेकिन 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 अगर मान के चलिए कि वाटर टेवल अगर बहुत ज़द सब्सक्रांच जमीन के अंदर जमीनें हांब पता जमीन के अंदर हो फिस्म को बोसारा चेदर होता है तो क्या होता है इस यह यह सब्लिए कि एसको बोलते हैं कि पर्फॉरेटर फाइब वह वह जोगा सिद्र हो अब देखिए पानि जानीर निकलेगा ऐसे निकलेगा इसलिए एक हैं सबस्क्राइब हो गया आटीफिसियल और सब्सक्राइब की लिए परकार देखना ज्टाली तर आटीफिसेघनेट्स इंधिस टाइप In this type of irrigation, the water is delivered to the root zone by capillary, by capillary, capillary action, by capillary action in which ground water table, ground water table is very near, near to the root of the plant. The root can get water easily by capillary action. यह successful कब नहीं होता है, जब it is not successful, not applicable, when water table is available, far away from, available, far away, if you square too much down, too much down, from root of the plant. तो इस फरकार से यह सिस्टम है किसका नेचरल सबसर्फेस है, नेचरल सबसर्फेस हैरी के संगा, इसमें हम लोग एक फिएर बनाएंगे, आप इसको लिखिए, है ना आप इसको लिखिए, उसके बाद हम लोग इसमें आप इसको लिखिए, उसमें हम लोग फिएर बनाते हैं उसके बाद आप इसमें लिखेंगे, ठीक है, इसको लिखिए, आप उटा रहे हैं, आप एक, इसमें लिखिए, आप को कुछ शिस्प्रकाया बनाएंगे, इसमें पालान करें, यह मेरा हम है, यह इन अहोंख सघ्रिंक कि रद्धर मुझा को हैआए यह वगते हैं यह यह गाउंड लेवन है इसके कोई पवधा मांचरी है जायए आ ग Arya मैं तो क्या होगा इस प societ की समझ दैंदर यह यह इसką का आकार है कि वदnorm je का अकार यह है ठीक है और इसका रूट जो ने किछ इस प्रकार से है एक पदे का रूट है और इसमें वाटर है तो पारला तो यह होगा कि इसमें water का σीपेज यह कुछ इस्प्रकार से होगा तो क्या कर रहा है यह सीपेज ओफ सीपेज ओफ वाटर यह क्या है रूट है यह क्या है रिजर वायर है रिजर वायर होगा या फिर कोई unlined का लान होगा मतलब कि ऐसा नला होगा जिसके side में वो यह concreting वगएरा नहीं किया गया होगा तब जागा तो पानी इतर इस से इतर जाए ठीक है यह जर्बार है और इसको गास कते हैं unlined का नाल unlined का नाल अनला नाल मंतलब कि यह प्रकार का यह नला होगा जिसमें यह जो side है वो पक्के का नहीं होगा तो यह बना लिए तो आप यह भी लिख सकते हैं ग्रेंड वाटर टेबल मंच लिए यहां अगर ग्रांड वाटर टेबल होगा तो यह ग्रांड वाटर टेबल है और इसके अंदर पानी ग्रांड वाटर टेबल के अंदर तो पानी राता है तो पानी होगा यह और इस से भी वाटर क्या हो जाएगा है इससे यह वाड़र प्रकॉलेट होके ओपर जाएगा ठीक है तो यह हो गया चांद पिलरी एक्षिट पिलरी आफीडिरी आप्षिट तो यह चीज है इसमें अब स्टुर्यांस नेस्ट जो आता है इसमें आर्टिफिचल क्या गई फिकर बना लिजा आप लोग ठीक है तु वहते बनाना बहुँत जरोड़ी होता है। इसलिए आप लोग इसको फिर यह बनेगे आप अब क्या करना है स्टुदेट्स फिर बनाने के-बाद आगर का वारभार सबसेंगे के वारे में पर हो सबसेill अरिएजन तो आर्टिफिस्टेश्ट तो आपके अर्टिफिस्टेल इस अपट्रीट परफॉर्टेट प्रफॉर्टेट प्यालते थे ताकि जो वाटर लेबल गाज और वाटर टेबल का जो रहा है तो इसमें अमलों कि अगरें के स्टुन्स वें हाइट ओफ water table is too much down from the root zone of the plant then the much down from the root zone of the plant then the water could not deliver to the root zone to the root zone with the help of region with the help of by capillary action by capillary action क्या होगा कि रूड जोन तक पानी capillary action के तरा नहीं पहुच भाएगा तो क्या होगा in this case in this case it is required to raise it is required it is required to it is required to meet the क्या होगा students water water requirement water requirement of plant it is required to meet the water requirement of plant by artificial means artificial means means for this हम लोग क्या करते experience system of perforated pipes system of perforated means perforated first on the first ये ताव दिति गैसे फ़错 रू जो डू लेखार नियouver अ रूटन एंट रूट ये अस बस दो जखे बेली उन गो बाउयर ऑ तो ड़ इनि पार ये द्ला़ आसा थे खारू आब खार दाव घंट and then supply is supply is done continuously and finally lips finally results in better production अब फिर अब को घर तो इतना चीज़ में देजाइक विसके बाद इसका एक फिगर मनादा कि अगा मांद देए यह मेरा स्वाइब लेवल है और इस पर यह कोई मांद भी है इसे परकार का को तो यह प्रकार से है तो अगर वाटर टेबल यहाँ पे है तो यहाँ से वाटर की रिकॉर्मनट को पूरा नहीं एक सकता है तो क्या होगा है स्ट्टे इंड्स हमको यह पर सीस्टम पर प्रफ़िट क्पाइब्स लगाना पढेगा ठीक है यहां प्रप्रप्रटेटर पाइप लगा रहे हैं ताकि कोई इसमें क्या होगा पानी है और इसमें से पानी क्या होगा प्रप्रप्रटेटर पाइप में से पानी जगा-जगा से निकलेगा यहां भी निकलेगा यहां भी निकलेगा मतलब कि इस परकार से अपने चार पानी को यह जो है यह दो decrease है न पळोगा इजली ले सकता है यह दो इस प्रकार से मं कह सकते हैं यह हो जाएसा यह मेरा versus पicated लेबल यह धी लिस ट्रे tam प्रकार से मेरा सिस्टम होता है सब्सर्पेस एडिशन न्या हो भी खत्म होता है यह यह बाइट यह उस स्कुझे जिवंट सकर खत्य हए तो मेरा काम इसका टाइप का कंडियह सब क्या है तो अब इसको एरियेज कर दे रहें ओवरेड आइरिगेशन जासरेंट्स ओवरेड आइरिगेशन इसमें चाह करते हैं इसमें हम लोग करते हैं कि इन दीज वाटर क्या करते हैं पानी को हम लोग जो ट्रीप पेर का बडी होता उस पर देते हैं डिरेक्टली तो इन दीज टाइप आफ आइरिगेशन और एवाटर एद सप्लाइड या पीर जेख यह बडी ओव दी प्लांट ठीक है? ठीक है? ठीक है? यह इस वाइ प्रांट अभी आशा लिक रिकरें अज़ कि एंड कि एंड आई जो आई झाँ? अबरहेड आईगेशन अबरहेड आईगेशन यह सब सब्सक्राइब करने के लिए हम कहते है इत में भी जन बाई इत में भी डन बाई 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 यूजिंग वाटर स्प्रिंक्लिंग टेक्निक वाटर स्प्रिंक्लिंग टेक्निक्स इसको किया सकता है मां चलते हैं ठीक है यह रूट जून है इसका भी इसका भी रूट जून है यह ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे इसको जाएं गया को उसको इसको बूलते हैं हम लोग क्या करेंगे इसमें पानी देंगे तो इसको बोलते हैं हम लोग इस्प्रे नोजल यह जाएगा यह तो और इसको बोट सकते हैं वाटर श्प्रिंख्लिंग तो तो में सिंगे यह पूस नहीं कि में से अच्छे और यह क्या कर रहा है प्लांट को एरिगेट कर रहा है तो इस परकार से आपने आज की लिक्षर में देखा क्या होता है लेक्षर का लेंद थोड़ा लंबा होगा आपको लगता होगा लेकिन इसमें हम लोग बहुत सारा चीज को पर किये तो स्टुडेंट्स यह रहा इसमें और आगले लेक्षर में हम लोग इलिफेक्ट फारिकेशन को साथ मिलेंगे धन्यबाद